हेलो दोस्तों, मैं साथ आज आपके लिए लेके आया हूँ एक नई वीडियो जिसमें आपको पता चलेगा कि किस तरह आप PSP के गेम नाउनलोड करके और उन्हें Android में कैसे चला सकते ही इसके लिए आप अपना इंटरनेट या कोई भी वेब बराउजर खोल लीजे उस पर सर कीजिए इम्यू पैरडाइस.me इस वेब साइट से आप कोई भी गिन नाउनलोड करके इस इंस्टाल कर सकते हैं मैं इंस्टाल करूंगा किन्टम आफ हर्ट्स इसको आप सर्च करके देख सकते हैं कि यह PSP का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग है में जिसे आप इम्यू पैरडाइस से डाउनलोड कर सकते हैं यह जिप पाइल है इसको भी आपको अंजिप करना पड़ेगा वो भी आप आगे इस वीडियो में जानेंगे इसकी डाइरेट लिंग पर आप क्लिक करें और dirig लिए स्टाट हो जाएगा एक पर आपने डारेक्ट लिंग पर क्लिक कर दिया यह अपने आपको शडार्क अजाय 파ॉँए दाउनलोड आपके लिए डाउनलोड किया हुआ है इसलिए मैं इसे डाउनलोड नहीं करूंगा यह आपको एक्स्ट्रैक्टर नाउनलोड करना होगा इसका नाम है जैड अचीवर इसे आप ओपन कर लिए और इंस्टॉल कर लिए मैंने इंस्टॉल किया हुआ है यहां पर भी आपने इसको इंस्टॉल किया हुआ है आप उसे देख सकते हैं कि kingdom of hearts आपको मिल जाएगा उसको extract कर लीजे मैंने उसे पहले से extract किया हुआ है वो एक्स्ट्राइट करने पर कुछ इतनी सारी फाइल देगा उसमें आपको नीचे जाकर एक rar फाइल मिलेगी इस rar फाइल को extract करना है मैंने उसे पहले से extract कर लिया हुआ है आपको extract करने पर एक आपको फाइल मिल जाएगी इस आपको अपने एंडुएट में यह फिर पीएस फीए में चला सकते हैं इसको आपको चलाने के लिए एक अप्लिकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी इसका नेम फिपी एसस पीपी यह भी बहुत सी फेमस विपसर अप्लिकेशन है इसको मैंने डाउनलोड कर लिया है आपके सामने इसको इंस्टॉल करके प्लेए कर रहा हूं जहां पर भी आपने उसका सेफ किया हुआ है उसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे में बहुत स्पीड में चला है और बहुत से कि मैंने डाउनलोड कर लिए हुआ है कोई भी गेम कर सकते हैं कि अपने वाचिंग करने के लिए थैंक्यू